नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। हम आज बात करेंगे महाजनपद काल के संदर्भ में। महाजनपद जो सोलह महाजनपद हैं उनकी स्पेशलिटी के बारे में, उनके विशेष संक्षिप्त विवरण की बात अपन करेंगे महाजनपद के संदर्भ में। देखिएगा, जनपद, जनपद क्या होता था? जन यानी होता था लोग। जनपद का देखें, जनपद जन द्वारा अधिकृत प्रदेश। जनपद का नाम प्राय जन के आधार पर ही होता था। जो अधिक शक्तिशाली तथा विस्तार में बड़े थे वे महाजनपद कहलाए। जो छोटे थे वो जनपद कहलाए और जो बड़े थे वो क्या कहलाए? महाजनपद कहलाए। अब सोलह महाजनपद बौद्ध ग्रंथ है अंगुत्तर निकाय, उसके अंतर्गत सोलह महाजनपदों का उल्लेख मिलता है अंगुत्तर निकाय में। ये सवाल कई बार पूछा जाता है अंगुत्तर निकाय में। अब बात करें सबसे पहले सोलह महाजनपदों में सबसे पहले अंग महाजनपद के बारे में पढ़ते हैं। अंग ये जनपद बिहार के उत्तर पूर्वी भागों में स्थित था। अंग की राजधानी चंपा, याद रखिएगा अंग की राजधानी कहाँ थी? चंपा, अंग चंपा, और गंगा नदियों के संगम पर स्थित थी। उस समय चंपा भारत की छह प्रमुख नगरियों में से एक थी। ये एक धन संपन्न नगरी थी तथा व्यापार का प्रमुख केंद्र थी। अंत में मगध के सम्राट बिंबिसार ने, कौन सा सम्राट था? बिंबिसार ने अंग के शासक ब्रह्मदत्त को परास्त कर अंग राज्य को मगध राज्य में सम्मिलित कर लिया। किसने किया? बिंबिसार ने। परास्त किसको किया? ब्रह्मदत्त को। और किसमें शामिल कर लिया? मगध में। आगे बात करते हैं फिर मगध साम्राज्य की, मगध महाजनपद की। मगध महाजनपद की बात करें, मगध राज्य में वर्तमान के जो बिहार है, बिहार के पटना और गया जिले सम्मिलित थे और मगध की प्राचीनतम जो राजधानी है वो गिरी वज्र थी। कौन सी राजधानी थी? मगध की राजधानी कौन सी थी? गिरी वज्र थी। बाद में इसका नाम राजगृह कर दिया गया। पहले नाम क्या था? गिरिवज्र। बाद में क्या नाम कर दिया गया? राजगृह कर दिया गया। पाटलिपुत्र जो है मगध की दूसरी राजधानी थी। प्राचीनतम राजधानी गिरिवज, उसका नाम राजगृह, और जो है दूसरी जो राजधानी थी वो मगध की कौन सी थी? पाटलिपुत्र। बिंबिसार और अजातशत्रु मगध के शक्तिशाली सम्राट थे। बिंबिसार और अजातशत्रु का संबंध किससे है, कौन से महाजनपद से पूछा जा सकता है तो मगध से। उनके शासनकाल में मगध राज्य का अत्यधिक विस्तार हुआ।
फिर बात करें काशी महाजनपद की, काशी की। ये जनपद वर्तमान में जो है उत्तर प्रदेश के दक्षिण पूर्व में था, उत्तर प्रदेश के दक्षिण पूर्व में था और इसकी राजधानी वाराणसी थी। वाराणसी काशी, काशी वाराणसी, याद रखिएगा, जो अपने ज्ञान, शिल्प, व्यापार तथा वैभव के लिए प्रसिद्ध थी। इसके संदर्भ में क्या कहते हैं कि डॉक्टर हेमचंद्र राय चौधरी सोलह महाजनपदों के प्रारंभ में काशी सर्वाधिक शक्तिशाली था। ये कहते हैं हेमचंद्र एच सी राय चौधरी जी कहते हैं कि सोलह महाजनपदों के प्रारंभ में जो है काशी सर्वाधिक शक्तिशाली था। फिर बात करें महावग्ग से ज्ञात होता है, महावग्ग से ज्ञात होता है कि काशी के शासक ब्रह्मदत्त ने कौशल पर अधिकार कर लिया था, परंतु कालांतर में कौशल ने काशी पर अपना आधिपत्य स्थापित कर लिया। अब बात करें कौशल महाजनपद की, कौशल महाजनपद की। ये राज्य आधुनिक उत्तर प्रदेश के अवध, जो आज का उत्तर प्रदेश है उसका अवध क्षेत्र में फैला हुआ था और छठी शताब्दी ईसा पूर्व में श्रावस्ती कौशल की राजधानी थी। कौशल की राजधानी श्रावस्ती थी, ठीक है। साकेत और अयोध्या इस राज्य के अन्य प्रसिद्ध नगर थे। साकेत और अयोध्या जो है इसके कौशल के अन्य नगर थे। बुद्ध के समय यह चार शक्तिशाली राजतंत्रों में से एक था। बुद्ध के समय चार शक्तिशाली जो राजतंत्र थे उनमें से एक था। और महाकौशल तथा प्रसेनजित, प्रसेनजित कौशल के शक्तिशाली शासक थे और प्रसेनजीत की बहन कौशल देवी का विवाह मगध के सम्राट बिंबिसार के साथ हुआ। किसके साथ हुआ? बिंबिसार के साथ। किसका विवाह हुआ? कौशल देवी का, जो प्रसेनजीत की क्या थी? बहन थी। फिर बात करते हैं वज्जी की। वज्जी महाजनपद की बात करें, वज्जी ये राज्य गंगा नदी के उत्तर में नेपाल की पहाड़ियों तक फैला हुआ था। गंगा नदी के उत्तर में ये जो नेपाल है इनकी पहाड़ियों तक फैला हुआ था। इसमें आठ गणराज्य शामिल थे, जिनमें लिच्छवी, विदेह, ज्ञात्रिक आदि प्रमुख थे। इस गणराज्य की संघीय राजधानी थी वैशाली। एक धन संपन्न तथा वैभवशाली नगर था। महात्मा बुद्ध के समय ये गणराज्य अत्यंत शक्तिशाली था। इस संघ में गणतंत्रीय शासन व्यवस्था प्रचलित थी। गणतंत्रीय शासन व्यवस्था प्रचलित थी वज्जी में, याद रखिएगा। कालांतर में मगध के सम्राट अजातशत्रु ने इसे मगध साम्राज्य में सम्मिलित कर लिया। किसने किया? अजातशत्रु ने मगध साम्राज्य में। फिर बात करते हैं मल की। मल महाजनपद की बात करें, ये उत्तर प्रदेश की वर्तमान देवरिया जिले में स्थित था। किसमें था? देवरिया जिले में। ये गणराज्य दो भागों में बंटा हुआ था। कितने भागों में? दो भागों में बंटा हुआ था। पहला कुशीनारा के मल, दूसरा पावा के मल। दो भागों में बंटा हुआ था मल, कुशीनारा के और पावा के मल। यह बात करें, यहाँ गणतंत्रीय शासन व्यवस्था प्रचलित थी। पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व में मगध के सम्राट अजातशत्रु ने मल राज्य को जीतकर मगध साम्राज्य में मिला लिया। किसने जीता? अजातशत्रु ने। इसको भी किसमें? मगध में साम्राज्य में शामिल कर लिया मल को भी।
फिर बात करते हैं चेदी महाजनपद की। चेदी की बात करें, चेदी की, इस राज्य में आधुनिक बुंदेलखंड का प्रदेश सम्मिलित था। इसकी राजधानी शक्तिमती अथवा सोतवती थी। इस शक्तिमती जिसे सोतवती भी कहा जाता था। महाभारत में इस राज्य का उल्लेख मिलता है। शिशुपाल यहाँ का शक्तिशाली राजा था। कहा जा सकता है, सवाल ये भी आ सकता है कि शिशुपाल का संबंध था चेदी जनपद से, चेदी महाजनपद से, याद रखिएगा। उसके शासनकाल में, उसके शासनकाल में किसके शासनकाल में बात हो रही है? यहाँ यहाँ हो रही है शिशुपाल के। शिशुपाल के शासनकाल में इस राज्य की बहुत उन्नति हुई, परंतु उसकी मृत्यु के बाद इस राज्य की अवनति शुरू हो गई। कालांतर में चेदियों की एक शाखा ने कलिंग में अपनी सत्ता स्थापित की। किसने की? चेदियों की एक शाखा थी, कलिंग में अपनी सत्ता स्थापित की। फिर बात करते हैं वत्स की। वत्स की बात करें, वत्स महाजनपद की, ये राज्य जो है गंगा नदी के दक्षिण में स्थित था। कहाँ पर था? गंगा नदी के दक्षिण में स्थित था और इसकी राजधानी कौशाम्बी थी। वत्स कौशाम्बी, याद रखिएगा, वत्स कौशाम्बी। वत्स की राजधानी कौशाम्बी, जो इलाहाबाद से लगभग 30 मील की दूरी पर है। कौशाम्बी एक समृद्ध नगरी थी तथा वाणिज्य व्यापार का केंद्र थी। महात्मा बुद्ध के समय ये राज्य चार शक्तिशाली राजतंत्रों में से एक था। कालांतर में मगध ने वत्स राज्य को भी अपने साम्राज्य में सम्मिलित कर लिया। मगध ने, मगध जो साम्राज्य था उसने वत्स राज्य को भी क्या कर लिया, अपने साम्राज्य में सम्मिलित कर लिया। फिर बात करते हैं कुरु की, कुरु महाजनपद की। इस राज्य में वर्तमान दिल्ली, आज का दिल्ली, मेरठ के प्रदेश सम्मिलित थे। इसकी राजधानी इंद्रप्रस्थ थी। इंद्रप्रस्थ हस्तिनापुर इस राज्य का एक अन्य प्रसिद्ध नगर था और कुरु महाभारत काल का एक प्रसिद्ध राज्य था। महात्मा बुद्ध के समय ये गणतंत्रात्मक राज्य के रूप में विद्यमान था। इसकी राजधानी याद रखिएगा कुरु की इंद्रप्रस्थ। फिर बात करते हैं पांचाल की। पांचाल इस राज्य में वर्तमान बदायूं, फर्रुखाबाद के जिले सम्मिलित थे। बदायूं और फर्रुखाबाद के जिले सम्मिलित थे। प्राचीन काल में ये राज्य जो है दो भागों में विभक्त था। कौन कौन से दो भाग थे? उत्तरी पांचाल और दक्षिण पांचाल। उत्तरी पांचाल की राजधानी थी अहिछत्र और जो दक्षिण पांचाल है उसकी राजधानी थी काम्पिल्य। फिर बात करते हैं बहुत ही महत्वपूर्ण महाजनपद मत्स्य जनपद। ये राज्य आधुनिक राजस्थान के अलवर जिला से चंबल नदी तक फैला हुआ था। इसमें आधुनिक राजस्थान के जो है आज के राजस्थान के जयपुर, अलवर, भरतपुर आदि जिले सम्मिलित थे। इसकी राजधानी विराटनगर, जो कि आधुनिक बैराट कहा जाता है। महाभारत के अनुसार पांडवों ने यहाँ अपने अज्ञात जो वर्ष है, अज्ञात वर्ष का या अज्ञातवास का जो है अंतिम वर्ष यहाँ बिताया था। कालांतर में मत्स्य ने सॉरी, कालांतर में मगध ने मगध ने मत्स्य राज्य को अपने साम्राज्य में सम्मिलित कर लिया था। मगध साम्राज्य था जिसने मत्स्य को अपने साम्राज्य में सम्मिलित कर लिया था। अगली बात करें सूरसेन की। सूरसेन महाजनपद की बात करें, सूरसेन महाजनपद की। इस राज्य में वर्तमान में मथुरा, सूरसेन में मथुरा और उसके आसपास का प्रदेश सम्मिलित था। इस जनपद की राजधानी कौन सी थी? मथुरा। सूरसेन मथुरा। यहाँ यदुवंशी यानी यादवों का शासन था। यादव लोग कहीं कलों में विभक्त थे या कुलों कह सकते हैं, कहीं कलों में विभक्त थे। सात्वत, अंधक, वर्षण इनके प्रमुख कुल थे या कल थे कह सकते हैं। बौद्ध ग्रंथों के अनुसार सूरसेन का राज्य जो था, बौद्ध ग्रंथों के अनुसार सूरसेन का राजा था अवंतीपुत्र, एक जो था शक्तिशाली राजा था। यहाँ पहले गणतंत्र राज्य था, परंतु बौद्ध काल में यहाँ राजतंत्रात्मक शासन इस पद्धति स्थापित हो गई थी। फिर बात करते हैं अस्मक महाजनपद की। अस्मक महाजनपद ये राज्य गोदावरी नदी के तट पर स्थित था। कौन सी नदी थी? गोदावरी। अस्मक। इसकी राजधानी पोतन। अस्मक की राजधानी पोतन। पुराणों के अनुसार यहाँ के शासक इक्सांकु, इक्ष्वाकु जो वंश है, इक्ष्वाकु वंश के थे अस्मक। कहा जा सकता कौन से वंश के थे? इक्ष्वाकु जो वंश थे उसके थे अस्मक। कलिंग जातक से ज्ञात होता है, कलिंग जातक से ज्ञात होता है कि इस महाजनपद के, इस महाजनपद के राजा परवर अरुण ने कलिंग राज्य पर विजय प्राप्त की थी और अस्मक, अस्मक और अवंती राज्यों के बीच निरंतर संघर्ष चलता रहता था। यहाँ देखिएगा, राजा परवर, जो परवर अरुण है ना, वरुण अरुण है ना, इसने कलिंग पर क्या किया था? राज्य पर इसने विजय प्राप्त की थी। अरुण ने किस पर? कलिंग पर विजय प्राप्त की थी। और अस्मक और अवंती राज्यों के बीच निरंतर संघर्ष चलता रहता था। अंत में जो अस्मक राज्य अवंती राज्य में मिला लिया गया। किसमें मिला, मिला लिया गया इसको? अस्मक को अवंती में। फिर बात करते हैं अवंती की। अवंती राज्य में वर्तमान में जो है मालवा प्रांत सम्मिलित था। ये राज्य दो भागों में विभक्त था। कितने में था? दो भागों में। उत्तरी अवंती, उत्तरी अवंती जिसकी राजधानी थी उज्जैनी, और दक्षिण अवंती जिसकी राजधानी थी महिष्मती। वहाँ वही वाली महिष्मती, बाहुबली वाली है ना। महात्मा बुद्ध के समय अवंती चार शक्तिशाली राजतंत्रों में से एक था। महात्मा बुद्ध के समय अवंती जो है चार शक्तिशाली राजतंत्रों में से एक था। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में चंड प्रद्योत यहाँ का शक्तिशाली राजा, कौन सा प्रगोत? चंड प्रद्योत यहाँ का यानी अवंती का शक्तिशाली राजा हुआ, जिसने वत्स नरेश उदयन को पराजित पराजित कर अपने अधीन कर लिया था। अंत में मगध राज्य ने अवंती राज्य को अपने साम्राज्य में सम्मिलित कर लिया था। अब बात करते हैं गांधार की, गांधार महाजनपद की। गांधार ये पूर्वी अफगानिस्तान में स्थित था। पूर्वी अफगानिस्तान में इस राज्य में आधुनिक पेशावर, रावलपिंडी के जिले सम्मिलित थे। ये राजधानी थी तक्षशिला और तक्षशिला शिक्षा का एक प्रसिद्ध केंद्र था। यहाँ दूर दूर के देशों के विद्यार्थी शिक्षा प्राप्त करने के लिए आते थे और छठी शताब्दी ईसा पूर्व में गांधार का शासक पुष्कर सारी जो था, पुष्कर सारी था, जिसने अवंती के शासक प्रगोत को पराजित किया था। किसने किया था? पुष्कर सारी ने प्रगोत को पराजित किया तथा मगध के सम्राट बिंबिसार के दरबार में अपना एक राजदूत भेजा था। किसने भेजा था? पुष्कर सारी ने। जो प्रगोत है इसको भी पराजित किया था और मगध के सम्राट जो बिंबिसार थे उसके दरबार में अपना एक राजदूत भी भेजा था। अब बात करें सोलह महाजनपद कंबोज की। कंबोज ये गांधार राज्य का पड़ोसी राज्य था। गांधार राज्य का पड़ोसी राज्य था। इस राज्य का पड़ोसी राज्य था, ये बात हमने लिख दी। इस राज्य में कश्मीर का भाग, पामीर तथा बदख्शां के प्रदेश सम्मिलित थे। इसकी राजधानी थी राजपुर। कौन सा पुर? राजपुर। कोसाम, ये कंबोज की राजधानी राजपुर, कंबोज राज, ठीक है। प्रारंभ में यहाँ राजतंत्रीय शासन व्यवस्था प्रचलित स्थापित थी। याद रखिएगा, राजतंत्र शब्द इसी में आया है, बाकी सब में गणतंत्रीय आ रहा था, तो याद रखिएगा ये इस प्रकार से थोड़ा इंपॉर्टेंट हो सकता है। प्रारंभ में यहाँ कंबोज में जो है राजतंत्रीय शासन व्यवस्था स्थापित थी, परंतु बाद में यहाँ पर भी क्या हो गई, गणतंत्र शासन पद्धति स्थापना हो गई। तो ये बात थी सोलह महाजनपदों की संक्षिप्त में हमने बात की। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ऐसा है तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। अगर आप कोई सुझाव देना चाहते हैं या कंटेंट चाहते हैं तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।